किया आपके लिए आपको कि आसपास यहां पर निसान हो गए हैं यदि ऐसा निसान हो गए हैं तो इसे कैसे हटाएं यदि आपको इसको इसकेन से हटाना है इसे कैसे हटाएं तो कि इससे बहुत परिसान है और यह काफी भता लगता है दोस्तों देखने में तो चलिए आज मै इसी पर बात करूंगी नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं डॉक्टर ईनराग आप सभी को बहुत-बहुत स्वागत है हमारे युट्व चैनल में ये आखों के आस-पास जो निसान पाया जाता है इसे क्या कहते हैं इसे जन्ते लाजमा कहते हैं ये बंती है किस चीस से य ये कैसे हो जाता है ये कैसे ठीक होगा इसे बहुत लोग काफी परसान है ये बहुत ही सॉप्ट होते हैं दोस्तों और ये बनता है क्या चीस से कोलेस्ट्राओल और बाईल से कोलेस्ट्राओल जो होता है उससे जब ज़्यादा कोलेस्ट्राओल बजाता है तब उसी के कारण ये निसान यहाँ पर जो बनने लगता है कोलेस्ट्राओल तथा बाईल से ये निसान बनने लगता है अब इसे हटाना है तो इसे कैसे हटाना है तो इसके लिए सबसे पहले जर्व को हटाना होगा जैसा कि हमने बताया कि ये बनता है कोलेस्ट्रॉल और बाइल से तो इसके लिए सबसे पले कोलेस्ट्रॉल को कम करना है और लीवर को हिल्दी रखना है तभी ही ये स्किन ठीक हो पाएगा आपको अपने खान-पान सही करना होगा यदि आप बाहर का सामान खाते हैं तो फिर ये नमुम्किन है हटाना और ये खाते रहेंगे तो ये ठीक नहीं होगा इसके लिए इस वीडियो में कुछ मैं शेयर करूंगी कुछ टीप्स बताऊंगी जिससे आपको काफी फायदा होगा तो कैसे इसको सही किया जा सकता है और इसकी पर से इसको कैसे खटाया जा सकता है सबसे पहले तो इंटरनली बहुत करते हैं इंटरनलिसको खान, पान और एकसरशाइ जरूर करें ऐसा आप खाना खाएं जो तलाब भुना भुना भुना, सिंपल खाना खाएं, बाजार के चीज़े अवाइड करें, चौकलेट्स के ये सब छोड़ दें, अर्जुन की छाल का पॉडर आप यूज करें, अर्जुन के छाल का पॉडर लें, इसे चाई की तरह बनाएं, और दीन में इसे दो वार पि काफी कम हो जाएगा, ल alcoholic, जो लहसुन होता है उसे थोरा थोरा जरूर खाये, 1 या 2 कली सुगाई, खाली पीट जरूर खाये, इस से भी कोलेट्स काफी हद तक काम के आजा सकता है, बात करते हैं, और इक्स्टर्नल यूज की, इस पे क्या लगाएं, जिससे कभी कम हो जढ़ा, तो आये जानते हैं, सेज़ का सीर का, अरंडी का तेज़, दोनों को सम मौत्रा में लेना है, और इसे काउटन की मदद से, आखों के ऊपर, जहां पर निशान है, जहां जहां, उस पर काउटन की मदद से, लगा देना है, और रात भग उसको छोड़ दें और सुबह में दो कर कुमकुमादी क्रीम इसके लगा सकते हैं इससे बहुत ही फाइदा होगा दोस्तों यकीन माने लेकिन हाँ कोलेस्टरॉल को कम तभी ही आप करेंगे जब आप अपने खान पान पर बिल्कुल धियान दें तभी ही कोलेस्टरॉल कम होगा इसलिए खान पान पर बिल्कुल धियान दें और दो महिने के बाद रिजल्ट आपके सामने होगा ये बहुत ही आसान टिप्स मैं बताई हूँ दोस्तों इसे फालो कर आप इससे निजात जरूर पाएंगी और कमेंट बाक्स में जरूर लिखें कि आपको फाइदा हुआ कि नहीं हुआ और इसे शेयर जरूर करें ताकि सभी लोग लाब उठा सकें अब मैं वीडियो बंद करती हूँ आप मिलूँगी नेस्ट वीडियो में आफसर है कि आपको लोग वीडियो जरूर पसंद आया होगा यदि पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करें सब्सक्राइब करें बिलाइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेसान मिल सकें मेरे वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यूँ